नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily news analysis 29 दिसंबर 2021। आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहले हेडलाइंस देखिए, दो और वैक्सीन्स और एक ड्रग का इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन हो चुका है टू फाइट अगेंस्ट कोविड 19। इस कॉन्टेक्स्ट में हम डिस्कस करेंगे। फिर बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन द्वारा 24 ब्रिजेस और 3 रोड्स का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो चुका है। इसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ब्रिजेस एंड रोड्स हैं एंड बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। फिर कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स 2021 नोटिफाई हो चुका है, तो इसमें डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के रिगार्डिंग कुछ रूल्स प्रमुलगेट किया है, वो क्या है देखेंगे। फिर हमारी power generation capacity from non fossil fuel sources 40% target achieve कर चुका है, इस कॉन्टेक्स्ट में हम डिस्कस करेंगे। फिर इसराइल ने सीरियन पोर्ट के ऊपर अटैक किया है, इसराइल और सीरिया के बीच में क्या मेजर प्रॉब्लम्स है वो भी हम डिस्कस करेंगे। फिर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का 3 कमिटीज का चेयरमैनशिप इंडिया को मिला है, वो कौन-कौन से कमिटीज हैं एंड इस कमिटीज का मतलब क्या होता है वो भी हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। तो टोटल 6 न्यूज़ है। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करने से पहले एक छोटा सा क्लैरिफिकेशन। देखिए, कल मैंने मध्य प्रदेश का लोकल बॉडी पोल से रिगार्डिंग एक न्यूज़ कवर किया था। न्यूज़ ये था दोस्तों, Madhya Pradesh state government local body elections में अदर बैकवर्ड क्लासेस को या फिर ओबीसीज को रिजर्वेशन दिया था। उसके अगेंस्ट मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में एंड सब्सिक्वेंटली सुप्रीम कोर्ट में पिटिशंस फाइल हुए थे। सुप्रीम कोर्ट दिसंबर 17 को ये ऑर्डर पास किया कि अदर बैकवर्ड क्लासेस को स्टेट गवर्नमेंट इस तरह रिजर्वेशन नहीं दे सकते। उसके लिए एक ट्रिपल टेस्ट कंडीशन आपको पास करना होगा। अब ये ट्रिपल टेस्ट कंडीशन क्या है मैंने आपको कल समझाया था। देखिए, मैं उन बच्चों के लिए बोल रहा हूं जो मेरा कल का क्लास सुना हो। जिन बच्चों ने कल का क्लास नहीं सुना होगा वो एक बार कल का ये न्यूज़ जो मैंने समझाया था वो एक बार सुनिए, तब आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों, प्रॉब्लम ये है, मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि आर्टिकल 243 डी के बारे में। मैंने वैसे ये बोला था लोकल बॉडी पोल्स में वीमेन के लिए 50% रिजर्वेशन है। तो काफी स्टूडेंट्स का कमेंट ये आया था कि आर्टिकल 243 डी के हिसाब से वीमेन के लिए वन बाई थर्ड रिजर्वेशन है लोकल बॉडी पोल्स में, या फिर 33% रिजर्वेशन। देखिए, मेरा क्लैरिफिकेशन ये है दोस्तों, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से बेसिकली आर्टिकल 243 डी का क्लोज 3 के हिसाब से participation of women in Panchayat Raj institutions by mandating not less than one by third reservation for women. इधर लिखा है not less than, one by third से नीचे नहीं होना चाहिए, वन बाई थर्ड से ऊपर तो हो सकता है ना। तो मैंने 50% इसलिए बोला था क्योंकि ऑलरेडी हमारे देश में 20 स्टेट्स में 50% रिजर्वेशन दे रहा है वीमेन को लोकल बॉडी पोल्स में।
क्यों दे रहा है? देखिए, सबसे पहले आपको यह समझना है, ये जो पंचायत है that being the local government is a state subject. हमारा सेवन शेड्यूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में panchayat being local self government state list में आता है, तो इसके ऊपर डिसीजन स्टेट गवर्नमेंट ले सकता है। कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से minimum one by third reservation देना है वीमेन को, पर इंडिया में 20 स्टेट्स ने, 20 स्टेट्स ने 50% रिजर्वेशन दे रखा है। 50% लिमिट है। क्यों लिमिट है? क्योंकि इंदिरा साहनी जजमेंट के हिसाब से भी 50% जो लिमिट है उसे क्रॉस नहीं करना चाहिए। ओनली एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस में 50% वाला लिमिट क्रॉस होना चाहिए, ठीक है, वो अलग बात है। तो मेरा क्लैरिफिकेशन ये है दोस्तों, आप लोगों ने जो कमेंट किया था ना वन बाई थर्ड रिजर्वेशन, आपको ये लिखना जरूरी है। मतलब अगर आपसे एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको लिखना जरूरी है not less than one by third. अगर आप सीधा सीधा बोलोगे वन बाई थर्ड रिजर्वेशन देना है तो 33% ही देना है ना, पर उससे ज्यादा भी दे सकता है, ठीक है। Minimum not less than one by third reservation for women है। तो 50% रिजर्वेशन कौन कौन से स्टेट्स में आप इधर दे सकते हो? आंध्र प्रदेश, आसाम, बिहार, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल, झारखंड, कर्नाटका, केरला, एमपी, महाराष्ट्र, उड़ीसा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक। तो ये मुझे आपको बताना था, बस शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले news, two more vaccine and a drug join India's fight against COVID nineteen. देखिए, इंडिया का वैक्सीनेशन प्रोग्राम में अब तक 3 वैक्सीन का इस्तेमाल होता था, कोविशील्ड, कोवैक्सीन एंड स्पुतनिक 5। अब इसके अलावा 2 और वैक्सीन का और एक एंटी कोविड पिल का इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन मिल चुका है। 2 वैक्सीन का नाम है कॉर्बेवैक्स एंड कोवोवैक्स। इसमें कॉर्बेवैक्स डेवलप कर रहा है हैदराबाद बेस्ड बायोलॉजिकल ई करके एक pharmaceutical company in collaboration with Baylor College of Medicine States and American company Dynavax Technologies. Covovax produce कर रहा है Serum Institute of India under licence from Novavax, ये यूएस बेस्ड बायोटेक्नोलॉजी कंपनी। तो देखिए कौन कौन को डेवलप कर रहा है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कम से कम हमारा इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी जो इसमें इन्वॉल्व है उसका नाम याद रखिएगा, ठीक है। इसमें कोवोवैक्स को ऑलरेडी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन मिल चुका है, ये भी ध्यान दीजिएगा। अब ये जो एंटी कोविड पिल है या फिर एंटीवायरल ड्रग है, इसका नाम है मोलनुपिराविर। इसके बारे में मैंने आपको कल बताया था। देखिए ये केवल अडल्ट्स में यूज करना है, 18 साल से नीचे जितने लोग हैं उनमें मोलनुपिराविर यूज नहीं करना है। अब देखिए, it has been approved under emergency use authorization for treating adults only with COVID nineteen who have high risk of progression to disease. देखिए कोविड नाइन्टीन इन्फेक्ट होने के बाद जो हाई रिस्क में है, डिसीज और प्रोग्रेस करने का रिस्क में जो लोग हैं उन्हीं, उन लोगों में मोलनुपिराविर का यूज करना है। अब देखिए 13 कंपनीज ऑलरेडी मोलनुपिराविर डेवलप करेगा। इसमें से Cipla company one of the licensee है। They are plan to launch molnupiravir under the brand name Cipmolnu. अब देखिए अलग-अलग कंपनीज का जो ब्रांड नेम होगा वो अलग-अलग होगा। इसमें जो सिप्ला फार्मास्यूटिकल कंपनी है इनका ब्रांड नेम होगा सिपमोल्नो, ठीक है। बेसिकली सारे मोलनुपिराविर ड्रग ही होगा। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने यह अनाउंस किया था कि 15 से 17 साल के बीच में जो लोग हैं they would be eligible for Covaxin. And जो हेल्थ केयर वर्कर्स है, फ्रंट एंड वर्कर्स हैं, and those above 60 with comorbidities. Comorbidities मतलब जो एसोसिएटेड सिम्टम्स वगैरह होता है, एक डिसीज आने के बाद जो दूसरे डिसीजेस भी आ जाते हैं ना दोस्तों, इन्हें कोमॉर्बिडिटीज बोलते हैं। जैसे कि आपको फीवर आ गया तो फीवर के साथ साथ कभी कभी कोल्ड आ जाता है, कभी हेडेक आ जाता है, दूसरे कोई डिसीज आ जाता है, इन्हें आप कोमॉर्बिडिटीज, कोमॉर्बिडिटीज बोल सकते हो, ठीक है। तो इन लोगों को दो शॉट्स के अलावा और एक बूस्टर डोज भी मिल जाएगा जनवरी 10 से। ये सारे अनाउंसमेंट ऑलरेडी हो चुका है, आपको पता ही होगा। तो ये दोनों वैक्सीन का नाम ध्यान दीजिएगा और ये जो इंडियन डेवलपर है इनका नाम भी ध्यान दीजिएगा, Corbevax Hyderabad based biological E, Covovax Serum Institute of India, right. तो paper 3 general studies 2 government policies and interventions and health में न्यूज आपको काम आएगा। अगला न्यूज है 24 bridges and 3 roads built by Border Roads Organisation. Defence minister Shri Rajnath Singh साहब ने 24 bridges एंड 3 रोड्स देश के लिए डेडिकेट किया है, built by Border Roads Organisation. ये 24 bridges में से 9 जम्मू एंड कश्मीर में है, 5 लद्दाख एंड हिमाचल प्रदेश में है, 3 उत्तराखंड में है, एक सिक्किम में और एक अरुणाचल प्रदेश में। 3 रोड्स में से 2 लद्दाख में है, एक वेस्ट बंगाल में है। क्लियर। अब देखिए इसका मेजर हाईलाइट ये है दोस्तों, एक तो India's first indigenous class 70 140 feet double lane modular bridge का इनॉग्रेशन हुआ है, which is built at height of 11,000 feet at Flag Hill, Dokla, Sikkim. तो सिक्किम में ये जो मॉडुलर ब्रिज बना है जिसका नाम है class 70 140 feet double lane modular bridge, ठीक है। तो ये इंडिया का पहला indigenous class 70 140 feet double lane bridge है, ध्यान दीजिएगा। और ये जो लद्दाख में रोड बनाया है Chisumle Demchok road at Umlingla pass, ये 19,000 फीट ऊपर है and it holds the Guinness World Record of world's highest motorable road. ध्यान दीजिएगा, तो वर्ल्ड्स हाईएस्ट मोटरेबल रोड कौन सा है? चिशुमले डेमचोक रोड। कहाँ पे है? उमलिंगला पास लद्दाख में। कितने हाइट में है? 19,000 फीट में। तो इसका कंस्ट्रक्शन कौन किया? बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन ने, ठीक है। तो ये जो उमलिंगला पास में रोड है, it will enable faster movement of arm forces, tourism को बूस्ट करेगा and ensure socio economic development of the region, obvious सी बात है। अब देखिए बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। देखिए it is a modern and transnational construction organisation. Transnational क्यों बोलते हैं? देखिए केवल इंडिया में नहीं, इंडिया की जो नेबरिंग कंट्रीज है उधर भी ये कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज करके देते हैं। तो देखिए हमारा इंडियन आर्म फोर्सेस का स्ट्रैटेजिक रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करने के लिए बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन है। बेसिकली जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड्स, ब्रिजेस वगैरह बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया जाता है। आप देखिए initially BRO ministry of road transport and highways के अंडर था, पर 2015 से it is being managed and is functional under the ministry of defence. तो अभी के लिए border roads organisation ministry of defence के अंडर है। बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन 21 इंडियन स्टेट्स में एंड एक यूनियन टेरिटरी में ऑपरेशनल है। हमारे neighbouring country such as Afghanistan, Bhutan, Myanmar, Sri Lanka में भी इन्होंने सर्विसेज प्रोवाइड किया है।
ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म हुआ था मई 7 1960 को, इसलिए इनकी रेसिंग डे हर साल मई 7 को सेलिब्रेट किया जाता है। अब देखिए बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन के जो पर्सनल है वो कहाँ कहाँ से सेलेक्ट होता है। एक तो देखिए officers and troops who are selected from the Indian Army Corps of Engineers, Army Service Corps, military police and other personnel. देखिए इवन इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस है ना, one of the civil service, इनके भी पर्सनल जो है बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन में पोस्ट होता है, ऐसा मैंने एक न्यूज़ में पढ़ा था। तो समझ गए ना दोस्तों, इसमें इंपॉर्टेंट ये है, ये जो class 70 140 feet double lane modular bridge है जो सिक्किम में है, and Chisumle Demchok road at Umlingla pass, और बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन में तो आपको बेसिक डिटेल्स पता चल गया। तो पेपर 4 जनरल स्टडीज 3 इंफ्रास्ट्रक्चर में न्यूज़ आपको काम आएगा। अगला न्यूज़ है centre notifies new rules for direct selling industry. देखिए consumer protection direct selling rules 2021 notify किया गया बाय कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री। आप देखिए सबसे पहले आपको समझना होगा ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री या फिर डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज मतलब क्या होता है। देखिए ये direct selling company sells products and services directly to consumers away from a fixed retail locations. देखिए दोस्तों सिंपल भाषा में ये है, आपको अगर कुछ प्रोडक्ट खरीदना है तो आप क्या करते हो, या तो आप आपके घर के आसपास कोई शॉप होगा, स्टेशनरी शॉप्स या फिर कोई रिटेल शॉप, उधर जाके खरीदेंगे, या तो कोई सुपर मार्केट्स में जाके भी खरीद सकते हैं। पर कुछ कंपनीज ऐसा है इस तरह की रिटेल शॉपिंग अलो नहीं करते हैं, वो डायरेक्टली बेचते हैं उनके कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू। जैसे आपने आमवे सुना होगा, ओरिफ्लेम, एवोन, मोदी केयर, ये सारे क्या है डायरेक्टली कंज्यूमर तक प्रोडक्ट पहुंचाते हैं। इनके कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स रहते हैं, वो डायरेक्टली कैनवासिंग करते हैं, डायरेक्टली अपना प्रोडक्ट्स बेचते हैं। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स में कुछ प्रोविजंस जो है ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में एप्लीकेबल नहीं होता था। तो काफी सारे कंज्यूमर्स की तरफ से कंप्लेन भी आया था कि ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री आपके परव्यू में नहीं आ रहा है, मतलब इनकी कुछ एक्टिविटीज ठीक नहीं है। इसलिए कंज्यूमर्स अफेयर्स मिनिस्ट्री ने क्या किया, ये डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज के लिए नया रूल्स नोटिफाई किया है। वो क्या-क्या है हम देखेंगे। The central government on December 28 notified new rules for the direct selling industry, banning companies from promoting pyramid and money circulation schemes. आप देखिए ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री का सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी है, एक तो पिरामिड एंड दूसरा मनी सर्कुलेशन स्कीम। अब ये दोनों क्या है मैं आपको समझ देखिए pyramid scheme is a form of investment in which each paying participant recruits two further participants. देखिए आप में से कई लोग इसके बारे में जानते होंगे, आप में से कई लोगों के पास लोग आए भी होंगे इस तरह स्कीम्स में ज्वाइन करो करके। बेसिकली ये होता है पिरामिड स्कीम। इसमें पिरामिड टाइप का एक फॉर्मेशन होता है। बेसिकली एक बंदा कंपनी शुरू करते हैं और ये दो बंदों को ज्वाइन करवाते हैं और ये दोनों बंदे से कुछ इनिशियल इन्वेस्टमेंट ले लेगा। मान लीजिए 5000 इनसे भी लिया, 5000 इनसे भी लिया और बोलेगा आप दो बंदों को ज्वाइन करवा दो और दोनों से 5000 ले लो, और ये भी दो बंदों को ज्वाइन करवाएगा ए एंड बी, ये भी करवाएगा ए एंड बी। अब ये ए एंड बी से जो पैसे मिलेगा ना उसका थोड़ा परसेंटेज इसको दे देगा और इसका थोड़ा परसेंटेज इसको भी मिल जाएगा। तो इसी तरह नए नए रिक्रूटमेंट आने से उनसे जो पैसे लेके पहले वालों को दे देगा।
मतलब ये चलता रहेगा एक या दो या तीन साल तक, सबको पैसे मिलते रहेगा, पर एक दिन तो ये बंद होना ही होना है, क्योंकि जब रिक्रूटमेंट खत्म हो जाएगा पैसे आना बंद हो जाएगा। पूरा फ्रॉड बिजनेस है, इस तरीके का स्कीम्स हमारे देश में कई चलते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का स्कीम्स को पिरामिड स्कीम्स बोलते हैं। और एक होता है मनी सर्कुलेशन स्कीम। ये क्या होता है? Any scheme by whatever name called by making of quick और ईजी मनी और for receipt of any money और वैल्यूएबल थिंग्स। देखिए ऐसे कई सारे बिजनेस हमारे देश में हैं जहां क्विक रिटर्न्स मिलता है, अच्छे इंटरेस्ट मिल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, कई सारे इन्वेस्टमेंट स्कीम्स हैं। देखिए हमारे आसपास भी एक बंदे ने एक इन्वेस्टमेंट स्कीम शुरू किया था कि वो बोला मेरा एक फिनेंस कंपनी है, उधर इन्वेस्ट करो, आपको हम 20% रिटर्न देंगे, वो भी मंथली। देखिए मंथली 20% मतलब बहुत ज़्यादा हो गया वो। मान लीजिए एक बंदा जाके अपना 1 लाख रुपया इन्वेस्ट करेगा तो उसको मंथली वो 20,000 दे देगा, बहुत ज़्यादा हो गया ना। तो 20,000 मिलेगा भी कैसे? ये क्या करेगा, पहले महीने में एक बंदा ज्वाइन करेगा, उसको अपने पॉकेट से ये 20,000 दे देगा। पॉकेट से मतलब ये जो 1 लाख दिया होगा ना, उसी में से 20,000 वो बंदे को देगा। अब इसके पास कितना बचा है? 80,000 ही बचा है। अब क्या करेगा, ये 20,000 जब इसको पहले महीने में मिलेगा, ये दूसरे दोस्तों को बोलेगा देखिए मैंने 1 लाख जमा किया था और मुझे पहले महीने में उन्होंने 20,000 रिटर्न दिया। तो दूसरा जो बंदा दूसरे महीने में ज्वाइन करेगा ना 1 लाख देके, तो इस 1 लाख में से फिर से इसको दे देगा, ठीक है। तो इसी तरह चलता रहेगा। जब लोगों को 1 2 3 महीने में इस तरह रिटर्न मिलते रहेगा तो लोग क्या करेगा, आके ज्वाइन करेगा। तो एक दिन ये भी बंद होना है, क्योंकि कहीं ना कहीं से दूसरे कोई सोर्स ऑफ रेवेन्यू नहीं है। तो इसी तरह कई सारे स्कीम्स हैं। इसमें कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ प्राइसेस देते हैं, प्रेशर कुकर, बाइसाइकिल, ठीक है, टीवी, वॉशिंग मशीन, इस तरह प्राइसेस भी देते हैं। तो इस तरीके का स्कीम्स को मनी सर्कुलेशन स्कीम्स बोलते हैं। बेसिकली फ्रॉड स्कीम्स है ये सारे। वैसे money circulation schemes are banned under price chit and money circulation schemes banning act 1978, ठीक है। And respective state governments have the power to take action. सारे स्टेट गवर्नमेंट्स को ऐसे पावर दिया हुआ है, अगर कोई मनी सर्कुलेशन स्कीम्स कोई कंपनी कर रहा है तो उसे बैन करने का, उन्हें अरेस्ट करने का, ठीक है। तो बेसिकली ये जो consumer protection, consumer protection rules में पिरामिड स्कीम और मनी सर्कुलेशन स्कीम्स का प्रमोशन भी बैन किया गया है, ठीक है। आप देखिए the entities have to ensure that this new rules are complete within 90 days. देखिए नोटिफाई तो हुआ है consumer protection direct selling rules 2021, notification के बाद 90 दिन के अंदर सारे प्रोविजंस जो लिखा है, कंडीशंस लिखा है इस रूल के अंदर, ये आपको फॉलो करना होगा, बेसिकली कंपनी के अंदर इंप्लीमेंट करना होगा। आप देखिए क्या क्या मेजर प्रोविजंस है इसमें वो देखते हैं। वैसे बहुत सारे प्रोविजंस है, मैं मेजर मेजर बताऊंगा आपको। As per the new rules, state government will have to set up a mechanism to monitor और सुपरवाइज। देखिए जितने भी डायरेक्ट सेलिंग एंटिटीज है, डायरेक्ट सेलिंग एंटिटीज क्या मैंने आपको बता दिया, जो रिटेल शॉपिंग नहीं करते हैं, तो इनके ऊपर मॉनिटर करने के लिए, सुपरवाइज करने के लिए एक मैकेनिज्म होनी चाहिए। अगर कोई ग्रीवेंसेस है कंज्यूमर की तरफ से, देखिए डायरेक्ट सेलिंग एंटिटीज चलाने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर कंज्यूमर को कोई प्रॉब्लम है, कोई ग्रीवेंसेस है, तो वो ग्रीवेंसेस को सोल्व करने के लिए आपके पास एक मैकेनिज्म होनी चाहिए। बेसिकली जितने कंपनीज है उनके पास एक कंज्यूमर प्रोटेक्शन सेल या फिर कंज्यूमर केयर टाइप का एक होना चाहिए।
और every direct selling entity has to establish an adequate grievance redressal mechanism. मतलब अगर कोई कंज्यूमर ने कंप्लेन किया, ग्रीवियंस है कंज्यूमर का, तो उसे रिड्रेस करने का एक मैकेनिज्म होना चाहिए। And display current and updated name, contact details including telephone number, email address, designation of such officer on its website. मतलब हर कंपनी को अपने वेबसाइट में आप अपनी कंपनी का पूरा डिटेल्स डिस्प्ले करना होगा, जैसे कि टेलीफोन नंबर हो गया, ईमेल एड्रेस हो गया, कंज्यूमर रिड्रेसल ऑफिसर है तो उसका नाम, जो भी है, ठीक है। And details of its website shall also be prominently printed on product information. कोई प्रोडक्ट आप, आप अगर बेच रहे हो, मान लीजिए आप एक टूथपेस्ट बेच रहे हो, तो टूथपेस्ट के अंदर भी आपका वेबसाइट के बारे में, जहां ये कंज्यूमर रिड्रेसल मैकेनिज्म है उसके बारे में मेंशन होना चाहिए। तो कहने का मतलब है दोस्तों, कुल मिला के डायरेक्ट सेलिंग एंटिटीज के ऊपर कंट्रोल बना दिया जा रहा है, ठीक है। आप बस गूगल में सर्च करके देखिए अगर आपको पूरा प्रोविजन जानना है, वैसे बहुत सारे लिखा हुआ है, ठीक है, क्या क्या नया नया रूल्स इंप्लाई होगा। तो every direct selling entity shall become a partner in the convergence process of National Consumer Helpline of Central Government. देखिए ऑलरेडी कंज्यूमर्स प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर एक नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन है जहां कंज्यूमर अपना प्रॉब्लम्स दर्ज कर सकता है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी भी इस नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन का परव्यू में आना चाहिए। मतलब अगर मुझे कोई डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी से प्रॉब्लम है तो मुझे कंप्लेन करने के लिए नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन का सेवा ले सकता है, ठीक है। तो क्लियर, तो ये है Consumer Protection Direct Selling Rules 2021 notified by the Consumer Affairs Ministry. तो paper 3 General Studies 2 Government Policies and Issues arising out of its implementation में ये न्यूज़ आपको काम आएगा, या फिर कंज्यूमर प्रोटेक्शन में ये न्यूज़ आपको काम आएगा। अगला न्यूज़ है India has achieved its NDC target of 40.1% of the electricity capacity. देखिए सबसे पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको बता देता हूं। United Nations Framework on Climate Change का कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होता है हर साल। लेटेस्ट हुआ था सीओपी 26, ये ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ था। तो जब ये कॉन्फ्रेंस होता है हर एक कंट्री अपना नेशनली डिटरमिन्ड कॉन्ट्रीब्यूशंस कमिट करते हैं। मतलब क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए अपनी तरफ से क्या-क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस होगा, ये होता है नेशनली डिटरमिन्ड कॉन्ट्रीब्यूशंस। तो जब सीओपी 21 हुआ था काफी साल पहले, सीओपी 21 का एक इंपॉर्टेंस ये है, सीओपी 21 में पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड भी साइन हुआ था। क्या होता है पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड? मतलब जो average rise of global temperature है वो हम 2 डिग्री सेल्सियस के अंदर कंटेन करेंगे, प्रिफरेबली 1.5 डिग्री सेल्सियस के अंदर। यह है पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड का मेजर ऑब्जेक्टिव। इसके बारे में हमने काफी बार डिस्कस किया है। तो सीओपी 21 जब हुआ था पेरिस में, तो इंडिया ने अपने नेशनली डिटरमिन्ड कॉन्ट्रीब्यूशंस में ये कमिट करके आया था कि हमारी जो टोटल इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी का 40% हम नॉन फॉसिल एनर्जी सोर्सेस से करेंगे 2030 तक। पर अब है 2021, 2021 में ही इंडिया ने 40% अचीव कर चुका है। बहुत अच्छी बात है। आप देखिए, the country has achieved this target in November 2021 itself. नवंबर में ही हमने ये अचीव किया था।
The country's installed renewable energy capacity stands at 150.54 gigawatt. इसमें से ब्रेकडाउन देखिए आप, सोलार का forty, 48.55 gigawatt, wind का 40.03 gigawatt, solar small hydro power 4.83, bio power 10.62, large hydro 46.51 as on 30/11/2021, while nuclear energy based installed electricity capacity कितना है 6.78 गीगावाट। ठीक है, आप देखिए वैसे जब COP26 हुआ था ना, तो गवर्नमेंट बेसिकली हमारा प्राइम मिनिस्टर ने और एक कमिटमेंट करके आए थे to achieve 500 gigawatt of installed electricity capacity from non-fossil fuel, non-fossil fuel sources. Basically 2030 तक हमारी जो total installed electricity capacity from non fossil fuel sources, non fossil मतलब जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस होता है वो हम 500 गीगावाट तक प्रोड्यूस करेंगे करके। वैसे दोस्तों इंडिया का पहले टारगेट था 450 गीगावाट का, मतलब 2030 तक हम नॉन फॉसिल फ्यूल सोर्सेस से 450 गीगावाट जनरेट करने का प्लान था या फिर टारगेट था। पर COP26 में नरेंद्र मोदी जी ने ये कमिट करके आया है कि हम 450 के जगह 500 करेंगे करके। ठीक है, वैसे लास्ट 7.5 इयर्स में India has witness fastest rate growth in renewable energy. India ने कई सारे सोलार पार्क्स लगवाया है, विंड मिल्स लगवाया है, ठीक है, हाइड्रो प्रोजेक्ट स्टार्ट हो रहा है। तो बेसिकली इंडिया का ये जो अचीवमेंट है ये काफ़ी प्रेजवर्ती है। रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी 1.97 टाइम्स इंक्रीज हुआ है, सोलर एनर्जी 18 टाइम्स इंक्रीज हुआ है, राइट। आप देखिए दोस्तों, power sector at a glance all India, this is very important. हमारे देश में जो टोटल इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कैपेसिटी के बारे में एक डेटा है, इसका सोर्स है central electricity authority, right. Central sector की तरफ से 25.1% का इंस्टॉल कैपेसिटी है, स्टेट सेक्टर 26.6% का, प्राइवेट सेक्टर 42.8, सॉरी 48.2%। तो इसमें से आपको क्या पता चला, सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन प्राइवेट सेक्टर की तरफ से है। This is very important statement. अब install generation capacity fossil fuel का देखिए, coal, lignite, gas, diesel. Coal से जो थर्मल पावर प्लांट्स है उसका 51.7% कंट्रीब्यूशन है, लिग्नाइट से 1.7%, गैस से 6.4% एंड डीजल से ओनली 0.1%। तो टोटल फॉसिल फ्यूल से अभी के लिए 59.9% पावर जनरेट होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा, नोट्स में इनकॉर्पोरेट कीजिएगा। आप देखिए नॉन फॉसिल फ्यूल का हाइड्रो पावर से 11.9% होता है, wind, solar and other renewable energy 26.5%, wind से केवल 10.2%, सोलार से 12.4%, बीएम पावर, ये क्या होता है बीएम पावर?
बायोमास पावर, फिर waste to energy, waste material से जो एनर्जी क्रिएट करते हैं वो 0.1% का है, स्मॉल हाइड्रो पावर 1.2% एंड न्यूक्लियर 1.7%। तो कुल मिला के 40%, एक्चुअली ये थोड़ा सा पुराना डाटा है, 40.1% हो गया लेटेस्ट डाटा के हिसाब से। एंड टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी कितना है आप इधर देख सकते हो। तो हमने क्या-क्या डाटा देखा, इंपॉर्टेंट डाटा ये है दोस्तों, एक तो प्राइवेट सेक्टर की जो कंट्रीब्यूशन है वो सबसे ज़्यादा है, ये ध्यान दीजिएगा। एंड थर्मल पावर प्लांट्स का कंट्रीब्यूशन कितना है वो भी ध्यान दीजिएगा। एंड नॉन फॉसिल सोर्सेज का डाटा क्या है वो भी देखिएगा। अब देखिए ये डाटा चेंज हो सकता है क्योंकि इंडिया की जो रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर है वो काफ़ी ग्रोथ अचीव कर रहा है रिसेंट कुछ ईयर्स में, तो आने वाले टाइम पे भी ज़्यादा ग्रोथ होगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइए, आपके लिए क्वेश्चन है, इंडिया का सबसे बड़ा सोलार पार्क कौन सा स्टेट में लोकेटेड है? सेकंड भी बताना आप, ठीक है। सोलार पार्क जो इंस्टॉल किया हुआ है ना वो सबसे लार्जेस्ट कौन सा स्टेट में है, सेकंड लार्जेस्ट स्टेट भी कौन सा है। Paper for general studies 3 energy main news आपको काम आएगा। अगला न्यूज है India chairship at UNSC counter terrorism committee. देखिए आप सबको पता होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल 15 मेंबर्स हैं, 5 permanent members and 10 non permanent members. As of now India is also a non permanent member, 2 साल का टर्म होता है। तो जनवरी 2021 में ही ये डिसाइड हुआ था कि जनवरी 22 से India will chair the UNSC counter terrorism committee. 10 साल पहले भी इंडिया काउंटर टेररिज्म कमेटी का चेयरशिप होल्ड किया था। इसके अलावा दो और कमेटी का चेयरशिप इंडिया के पास होगा अभी, Taliban sanctions committee and Libya sanctions committee. अब ये तीनों कमेटी के बारे में ब्रीफली हम डिस्कस करेंगे आगे। वैसे देखिए दोस्तों, काउंटर टेररिज्म कमेटी का चेयरशिप मिलना इंडिया के लिए ग्रेट सिग्निफिकेंस वाली बात है, क्योंकि India has been pitching pertinent measures to fight terrorism across the global platform. Terrorism के अगेंस्ट काफ़ी सारे मेजर्स हमने अडॉप्ट किया है। इंटरनेशनल लेवल पर इंडिया ने एक एनुअल रेसोल्यूशन भी पुटअप किया था ऑन काउंटर टेररिज्म इश्यू। इस रेसोल्यूशन को 75 से ज़्यादा कंट्रीज ने को स्पॉन्सर भी किया था and even United Nation Security Council ने ये रेसोल्यूशन को अडोप्ट भी किया था। तो कहने का मतलब ये है, इंडिया हमेशा इंटरनेशनल लेवल पर काउंटर टेररिज्म एक्टिविटीज़ को एंकरेज किया है and India has encouraged stronger international cooperation for preventing terrorists from acquiring weapons of mass destruction. देखिए किसी भी हाल में टेररिस्ट के पास वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन पहुंचना नहीं चाहिए, इसके लिए भी इस एनुअल रेसोल्यूशन में इंडिया ने सारे कंट्रीज को अर्ज भी किया था। वैसे देखिए दोस्तों, ये जो तीनों कमेटी है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? काउंटर टेररिज्म कमेटी एक सब्सिडरी बॉडी है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का। ये भी एक 15 मेंबर कमेटी है। ये एस्टैब्लिश हुआ था after the 9/11 attack in the US. ठीक है, तो basically United Nation Security Council का एक रेसोल्यूशन पास हुआ था, रेसोल्यूशन नंबर 1373। इस रेसोल्यूशन के थ्रू All states to criminalise assistance for terrorist activities. ठीक है, टेररिस्ट एक्टिविटीज के लिए किसी भी तरह का हेल्प कोई भी कंट्री नहीं करना चाहिए। अगर कोई टेररिस्ट अटैक का या फिर टेररिस्ट ग्रुप का इंफॉर्मेशन मिल जाता है तो सारे कंट्रीज के साथ ये शेयर भी करना है। एंड कोई भी कंट्री किसी भी तरह का financial support and safe haven नहीं प्रोवाइड करना चाहिए टेररिस्ट के लिए। तो ये सारे यूएनएससी रेजोल्यूशन 1373 से डिसाइड किया गया था। तो काउंटर टेररिज्म कमेटी मतलब क्या आप समझ गए ना, तो बेसिकली यूएनएससी रेजोल्यूशन 1373 का इंप्लीमेंटेशन या फिर इसमें जितने प्रोविजंस है, जितने पॉइंट्स है, उसे फॉलो करना, ये काउंटर टेररिज्म कमेटी का काम है। फिर होता है तालिबान सैंक्शंस कमेटी। ये तो नाम से आपको पता चल गया होगा कि बेसिकली तालिबान के ऊपर सैंक्शंस इंपोज करने के लिए फॉर्म हुआ था। जैसे काउंटर टेररिज्म कमेटी यूएनएससी रेजोल्यूशन 1373 से रिलेटेड है, वैसे तालिबान सैंक्शंस कमेटी यूएनएससी रेजोल्यूशन 1988 से रिलेटेड है। अब ये रेजोल्यूशन के अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट मेजर्स है। एक तो तालिबान से रिलेटेड अगर कोई इंडिविजुअल से या कोई एजेंसी से इनके ऊपर एसेट्स फ्रीज करना, इनके ऊपर ट्रैवल बैन लगाना, आर्म्स एम्बार्गो इंपोज करना, तो ये सारे रेजोल्यूशन 98 में है। तो इस रेजोल्यूशन का प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन के लिए, मॉनिटर करने के लिए तालिबान सैंक्शंस कमेटी फॉर्म हुआ था। अगला है लीबिया सैंक्शंस कमेटी। अब ये लीबिया के ऊपर सैंक्शंस क्यों इंपोज किया? देखिए वैसे कई सारे कंट्रीज ने लीबिया के ऊपर सैंक्शंस लगाया है, इसमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल भी है। क्यों है? 2011 में लीबियन लीडरशिप ने सिविलियंस के अगेंस्ट आर्म फोर्सेस का इस्तेमाल किया था सिविल वार के टाइम पर, तो इसलिए उधर काफी सारे ह्यूमन राइट वायलेशंस वगैरह हुआ था, इसलिए लीबिया सैंक्शंस कमेटी फॉर्म हुआ था। ठीक है, तो इसमें भी काफी सारे मेजर्स है, जैसे two way arms embargo on Libya and assets freeze. Embargo मतलब बैन होता है, ठीक है, जिसको पता नहीं उसके लिए बता रहा हूँ। ये travel ban and measures on illicit export of petroleum, देखिए उधर से पेट्रोलियम का भी इलीगल एक्सपोर्ट वगैरह होता है, तो ये सारे बंद करने के लिए और इसके ऊपर मॉनिटरिंग करने के लिए लीबिया सैंक्शंस कमेटी फॉर्म हुआ। तो अब आप मुझसे पूछोगे लीबिया सैंक्शंस कमेटी से कौन सा यूएनएससी रेजोल्यूशन रिलेटेड है, वो है यूएनएससी रेजोल्यूशन 1970। तो कुल मिला के ये तीनों कमेटी का चेयरशिप इंडिया को मिला हुआ है, इनके वर्किंग नेचर के ऊपर इंपॉर्टेंट डिसीजन सब इंडिया ले सकता है, राइट। तो paper three general studies two important international institutions में ये न्यूज आपको काम आएगा। आज का final news, Syrian port set ablaze in Israel strike. देखिए इसराइल ने सीरिया का लताकिया पोर्ट के ऊपर एयर स्ट्राइक किया है। सबसे पहले आप सीरिया का मैप देख लीजिए। मेडिटेरेनियन सी का ईस्टर्न साइड में आपको दिख रहा है सीरिया, इधर आपको दिख रहा है लताकिया पोर्ट, इधर ही इसराइल ने एयर स्ट्राइक किया है। सीरिया का नॉर्थर्न बॉर्डर पूरा टर्की के साथ है, ईस्टर्न बॉर्डर इराक के साथ है, सदर्न बॉर्डर जॉर्डन के साथ है and south western border Lebanon के साथ है। एंड इसराइल के साथ जो बॉर्डर है दोस्तों वो इधर है, गोलान हाइट्स के थ्रू। 1967 में जब सिक्स डेज वार हुआ था तब इसराइल ने सीरिया से गोलान हाइट्स कैप्चर किया था। तो तब से इसराइल और सीरिया के बीच में प्रॉब्लम्स तो चल रहा है, पर 2011 में जब सीरिया में सिविल वार चला था तब से इसराइल ने रूटीनली काफी एयर स्ट्राइक्स किया है सीरिया के ऊपर। मोस्टली इसराइल जो है सीरिया का गवर्नमेंट ट्रूप्स को टारगेट करते हैं As well as Iran जो सीरिया को हेल्प करते हैं ना, इसलिए ईरान भी काफ़ी सारे ट्रूप्स भेजते हैं, फोर्सेस भेजते हैं सीरिया को हेल्प करने के लिए, बेसिकली इसराइल के अगेंस्ट फाइट करने के लिए, तो उनको भी टारगेट करते हैं। एंड जो हिजबुल्लाह फाइटर्स है इनके ऊपर भी वो अटैक करते हैं। आप देखिए ये पूरा समझने के लिए सारे बैकग्राउंड आपको बताना पड़ेगा। हिजबुल्लाह फाइटर्स कौन है, ईरान और इसराइल के बीच में क्या इश्यूज है, सीरिया और इसराइल के बीच में क्या इश्यूज है, तो ये सारे मैं एक अलग वीडियो में आपको समझाऊंगा। अब मैं आपको ब्रीफली ऊपर ऊपर से समझाऊंगा, ठीक है। तो शॉर्टली वो वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा। तो it is the only second time it was it has hit the port of Latakia in the heartland of President Bashar al Assad minority Alawite community. तो देखिए दोस्तों, इससे पहले भी पोर्ट ऑफ लताकिया में इसराइल ने एयर स्ट्राइक किया, ये सेकंड बार हो रहा है, ठीक है। वैसे सीरिया का प्रेसिडेंट का नाम क्या है? बाशर अल आजाद। आप देखिए ब्रिटेन बेस्ड एक वार मॉनिटरिंग एजेंसी है Syrian Observatory for Human Rights, इन्होंने ये बोला है ह्यूज एक्सप्लोजन हुआ था। ह्यूज एक्सप्लोजन इसलिए हुआ था, ये जो air strike arms and ammunitions के ऊपर हुआ था। बेसिकली उधर एक कार्गो स्टोर हुआ था जहां आर्म्स एंड अम्यूनिशंस थे। अब वो आर्म्स एंड अम्यूनिशंस किसका है, सीरियन ट्रूप्स का है या फिर ईरान ने सप्लाई किया है, ये सब मालूम नहीं है, ठीक है। ये सब न्यूज़ बाद में निकलेगा, राइट। आप देखिए it is the second time this month that Israel has directed attacks towards the container yard at Latakia port. तो बेसिकली इसराइल ये कंटेनर यार्ड के ऊपर या फिर लताकिया पोर्ट के ऊपर अटैक क्यों कर रहा होगा, क्योंकि इसराइल को इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा कि उधर काफी आर्म्स एंड अम्यूनिशन स्टोर करके रखा हुआ है जिसको कोई और कंट्री सप्लाई किया होगा। वैसे Syrian government's other major ally Russia एक नेवल बेस भी ऑपरेट करता है पोर्ट ऑफ तार्तूस में, 85 किलोमीटर टू द साउथ, मतलब लताकिया का 85 किलोमीटर साउथ में इधर आपको पोर्ट ऑफ तार्तूस दिख रहा है। तो ये रशिया का एक नेवल बेस भी है। तो इससे आपको क्या समझ में आया, सीरिया को हेल्प करने के लिए रशिया भी है, ईरान भी है, है कि नहीं। तो देखिए अभी तक इसराइल सीरिया के ऊपर नियरली 30 टाइम्स टारगेट कर चुका है, जिसमें 130 लोगों की जाने जा चुके हैं, जिसमें 5 सिविलियंस भी थे, 125 लॉयलिस्ट फाइटर्स भी थे। दिसंबर 7 को it carried out a strike targeting an Iranian arms shipment in Latakia, its first on port since the start of civil war. देखिए मैंने आपको पहले ही बता दिया ना, लताकिया पोर्ट के ऊपर ऑलरेडी अटैक हो चुका है, तभी अटैक एक ईरानियन आर्म शिपमेंट के ऊपर हुआ था। तो बेसिकली आपको इससे क्लियर हो गया होगा इसराइल क्या चाहता है। इसराइल ईरान की तरफ से सीरिया को हेल्प करने के लिए जो आर्म शिपमेंट होता है, आर्म्स एंड एम्यूनिशंस आता है, उन्हें डिस्ट्रॉय करना चाहता है। तो देखिए ये सारे डिटेल्स मैं आपको एक अलग वीडियो में समझाऊंगा। अभी के लिए paper 3 general studies to international relations में ये न्यूज़ आपको काम आएगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको सारे न्यूज़ अच्छी तरह समझ में आया होगा। कुछ वीडियोस मैं कमिट किया हूँ बनाऊंगा करके, वो भी मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.